भी अलो ए्वरीवन विध्धर्थी मित्राणो अच्छा लेक्चर मदे अपनाला मोशन इन प्लाईन हाच अप्टर डिसकास नाहे यह मदले जया वेक्वेगल चारμम स satisfies रज्ले ते मोशं इन वन दाइमेंश्न, मोशं इन तु दाइमेंश्न, मोशं इन दाइमेंश्न, तर श्रया है इतला, पाथ पाथ लेंथ,"दीस्प्लहिस्माईं",आद,"। Displacement, Speed, Velocity, Acceleration, या टर्म्स जा है ते आपनला डीटेल डिसकस करायचा आहे द्बगा, शुरुवाद इचा पाड मदे, One-Dimensional Motion, कि वा Two-Dimensional Motion, कि वा Three-Dimensional Motion, One-Dimensional Motion, कि वा Two-Dimensional Motion, कि वा टर्म्स जाए आहे, For example, A body is moving along a straight-line path, क्युआ, एक हादे वैकती चालत चालले ली आहे, एका डारिक्शन मदे, क्यों रेल्वे जे आहे ती या रेल्वे ट्रैक वरून जाना रहा है ती एका डारेक्शन मदे आसना रहा है मुझे आश्या या बॉडी ची जी काई समझा हा ओरीजिन आसेल या डारेक्शन मदे बॉडी जाता सेल पीला सेल क्यूला सेल जह कहाँ तेशी पोजिशन बदलत जाना रहा है तर ही पोजिशन जे आहे ति पुर्णपने वेक्ट करने असाथी फक्त आनि फक्त एका कोर्डिनेट चा वापर कराओ लगना रहा है तो मुझे इता पन एक्स वन होनिया याला एक्स टू असा मोनिया पी आठेकानी फक्त एक X1 जा साय ना इंडिकेट होना रहा है, आशी जी कहा motion आहे? The motion of a body along a straight line path, जाल आपन वन-डायमिशनल मोशन, क्यों रेक्ति-लीनियर मोशन आसा महनना रहा है, सरण रेश्य मदे, रेक्ति-लीनियर मोशन आसा महनना रहा है, आनि, ही मोशन रिप्रेजन करना सटी फक्त और निफक्त एकाच कॉर्डिनेट सा अपना लाव आपर कराव लगना रहा है दुसरी आहे तिवगा टो डायमेशनल मोशन मंजे का है कि मोशन इन प्लेइन समझा एक ख़दा कीटक सरफेस होरुन जाता से तो तो एकस डारेक्शन लाजानार किवाँ वाई डारेक्शन लाजानार मज ते चीजी का है मोशन आहे ति पुर्णपने वेक्त करना सटी अपनाला दोन कॉर्णेट ची गरजाए एक सानी वाई किवाँ मोशन आफ अर्थ राउंड दी सन पृत्वी जी सुर्या भोती फिरना राहे ती जी का है मोशन आहे ती प्लाइन मदली मोशन आहे ही जी मोशन आहे कि अचा मदे अपनाला दोन कॉर्णेट लागना राहे एक एकस लागनार दुसरा वाई लागनार याला पन नाव देना राहे याडिकानी तो डाइमेंशनल मोशन अनि याथा थ्री डाइमेंशनल मोशन मंजे काई बगा समझा एक हादा पक्षिजवा है तो या स्पेस मदे मोशन मदे आसेल संचार करता सेल तर आशाया पक्षा ची काई पोजीशन आहे ति रिप्रेजGU करने साथी अपनाला एकस वाई आणी तिसराई कौरडिनेट लागनारा थे तो जेड कौरडिनेट मुझे स्पेस मदे जिक आए मोशन आहे अग्ति रेप्रेजेंट करने असे अपना ला तीन कॉॉडिनट ची घरजा है तेला आपन यारिका नी थ्री-डाआमेशनल मोशन एग का कॉॉडिनेट न अपना ला संगता है यह आता है यह वन् डाइमेशनल दोन कॉॉडिनेट सा वापर करा लाग कह दासे प्लैन तेला डिस्प्लस्मेंड या दोन टर्म अपन सांगनार आहे। पाथ लेंड आनी डिस्प्लस्मेंड या दोन टर्म अपनाला याधिकानी सांगाई चाहे आहे बगा। दुसरी आहेती डिस्प्लस्मेंड मुनोन आहे। पाथ लेंड मंजे काई आहे। इट इस दी एक्चुल डिस्टन्स कवर्ड बाई दी पार्टिकल। पार्टिकल एका पोजीशन पसुन दुसरी ठिकानी जाता स्तान त्यनक कवर के लेल जे आंतर आहे। पन याधिकानी पाथ लेंट असनाव देनार आहे। मंजे सम्झा पार्टिकल ए याधिकान पसुन निगाला, बी याधिकान निगेला, है अंतर सम्झा थ्री मिटर असेल, तर पाथ लेंट थ्री मिटर आहे। सम्झा हाँ पार्टिकल जार, सी याधिकानी गेला सेल, तर चार मिटर असेल, तर ए पाशुन चा सी परेंच अंतर जे आहे, तर एकुन सात मिटर आहे। इस पाथ लेन, ही स्केलर कॉंटिटी आहे, ही स्केलर क्वंटिटी आहे आनी पाथ लेन मंझे डिस्टन्स मोजनार एक मिटर अहे, त्याला ओड़ मिटर असा मतलेला हे पाथ लाइन मुझे डिस्तन्स मोजनार जे मीटर आहे तैला ओडो मीटर आसा नाव दिलेला है अनि आता बगा ये पसुन हाँ बी कड़ गेला सी कड़ गेला मुझे एकुन साथ मीटर आंतर गेलेला आहे स्केलर कॉंटिटी आहे युनित आहे मिटर आसा आहे आता बगा दुसरे आहे ती टर्म डिस्प्लसमेंट डिस्प्लसमेंट is nothing बट दी shortest distance between final and initial position. Final position particle चे आनि initial position जे आहे, यहाचा मदला कमित कमी आंतर मंजे displacement आहे. यहाच ठीका ने अपने विचाराद गेविया. समझा particle यह पसुन भी कड़ गेला, तर यहाचा distance मंजे पातलें तो तीन मिटर आहे. आनि displacement सुद्धा तीनस मिटर आहे, इने राइट डारेक्शन लाहे. बे पसुन से कड़ गेला, तेचे पातलें तो चार मिटर आहे, displacement सुद्धा चार मिटर च आहे. मातर, शुरुवाती पसुन चा जर आपन विचार केला, ए पसुन चा, ए टो भी तीन मिटर बरबरा हे, बी टो से चार मिटर बरबरा हे. मातर, आपन जर ए पसुन से कड़ा, इनीशल आनि फाइनल पोजिशन चा विचार केला, मंजे या चा विचार केला, तर अपनाला displacement मंजे, आशे आन्तर मिटर आखे, AC, आनि हे किती आशन आखे? पाच मिटर आशन आखे, किती आशन आखे? पाच मिटर आशन आखे, ए आणि C मतला shortest distance मंजे displacement आखे, ये वेक्टर क्वांटिटीटी आखे, ते आज बरबर, यचल युनित आ ये किती आखे, निगेटिव आसेल, जीरो सुद्धा आसेल, जीरो सुद्धा आसेल, जीरो सुद्धा आसेल, जीरो सुद्धा आसेल, जीरो आसेल, जीरो आसेल, जीरो सुद्धा आसेल, जीरो आसेल, जीरो सुद्धा आसेल, जीरो सुद्धा आसेल, जीरो सुद्धा आसेल, जीरो सुद्ध प्रफलेंट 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 प् गेला, AB यहवडात्च वीचारात्टेतला, तर हापनाला, डिस्टन्स आनी डिसप्लस्मेंन, यह यह मैगनिट्ओर कह ओ commander सार्खी मरिनَّ रहें, डिस्टन्सानी डिसप्लस्मेंन, मैगनिट्ओर सार्खी मुरिनार आ सम्जाव तो A, B, C, आसा विचारात घितला , A, B, C , by way साथ . अपनलंको कंवी मिला लें . का मिला लें ? 56 . अपनि याग का दर साइधिन लग की displacement ही positive आहे, negative आहे आहे अनि तो पर भुबर जीरो सुद्धास नार आहे जीरो कशि आसते बगा निगेटिव मनजे अपन जरती लेफ्ट डारेक्शन ला क्योंवाँ डाउनवर डारेक्शन मदे घेता असल तो निगेटिव आसना रहे आता बगा सम्झा पार्टिकल ए पसुन निगाला और फिरून एकड़ परत आला है ए पसुन निगाला और तो बीला है, सीला है, सम्झा इता डीला अपन गेतला तर ए पसुन जाला फिरून तो एला एना राहे तिया वेडेला डिस्टन जे आहे, डिस्टन्स इक्वल टू टू पाय आर असा मिलना रहे, किती मिलना रहे, टू पाय आर, आनि डिस्प्लस्मेंट जे आहे ती या केस मदे अपनाला जीरो मिलना रहे ये, या केस मदे डिस्प्लस्मेंट जे आहे ती काय मिलना रहे, जीरो मि तो इनिशल और फाइनल पोजिशन जे आहे ति काया है? सेव आहे, मैं फरक किती एनार? 0 NR आहे, एते का लक्षत भगा, फरक एनार तो 0 मैं जे डिस्प्लेस्मेंट या केस मदे 0 NR आहे, आथा, यस इक्वल टो 0 NR आहे, सामझा तो ए पसुन बी कड़ एनार सेल, तर जी पाहिए ऐसे अना एना सब्सक्रा टिसनाच में तीदिया है टनर केद न्याहिए रोट praying कि मुगा टों मीटर का जोगर रोट मेरा सब्सक्राइड प्याव不會 कि डिएस अन्याहिए टू ला टों मिटर आमेन ससे उपनाला टो पैलियो इतप आँ मिलनार अपनाला 3.142 अची मिलना राहे इतकाय मिलनार अपनाला 2 मिटर मिलना राहे जर आर्च किम्मत 1 मिटर असेल तर बगा displacement distance पे शकमी आसना राहे कि वा straight line motion असेल स्रोड रेश्य मदे आसेल तर displacement अनी distance ची magnitude का असना रहे कि असनार आहे कि वेक्टर क्वांटिटी असा अपन संगित लेला आहे में भी जहीरो और पॉजिटिव और निगेटिव आसा अपनाला संगताय आहे असा हे displacement आणी path length बद्दल अपनाला संगताय ते next अपनाला बगा speed बद्दल संगाईच आहे speed ही टर्म संगाईच आहे speed मंजे का है it is the ratio of distance covered by body to the time interval in which the distance is covered मंजे body न कवर के लेला distance आणी तेच्च सथी लागनारा वेल याला अपन यादिकनी नाव देनारा speed मंजे यचा मदे वेगुलेजी के प्रकार आहे ते बगा uniform speed महनुना आहे तेंतर नान योनिफॉर्म स्पीड आहे तेंतर आवरेज speed महनुना आहे speed मंजे का है मंदला अपन it is the ratio of distance covered by body to the time interval in which the body covers the distance आता uniform speed मंजे काया हे when body covers equal distances in equal interval of time then the speed of that body is a uniform speed speed मंजे बटी जाला सारख आंतर सारख्या टाइम मदे कवर करता से मंजे 2 meters 1 second मदे 4 meter 2 second मदे 6 meter 3 second मदे मंजे प्रत्य क 2 meter ला एका second लागलेला हे when body covers equal distances in equal interval of time then the speed of body is a uniform speed तेचा उलत काया हे non-uniform speed speed मंजे अपनला याडिकानी भी असा notation लितायल distance upon time असा लिना राहे यलाच यस अपन टी असा सुद्दा लिला जाना राहे अता non-uniform speed मंजे काया when body covers unequal distances in equal interval of time unequal distances in equal interval of time तेचा लिए नान-uniform कि वहाँ variable speed मंजना राहे यलाच याडिकानी variable speed मंजे काया variable speed मंजे काया अधे समजा 10 मिटर के लाचे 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 मंजे पहला सेकंदा मजे दोन दूसरा सेकंदा मजे तीन तीसरा सेकंदा मजे पाथ unequal distances in equal interval of time time intervals are राहे one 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 दोगा मतलब फरगाई तो one one असा चाहे यलापन याडिकानी नाव देना राहे वेरियबल स्पीड के वान नॉनिफॉर्म स्पीड आसमनर आहे अनि आता यादिकानी हे जिके युनिफॉर्म स्पीड जर विचाराद गेतला तो डिस्टंस अनि टाइम जया आहे ते एक मेकाला समप्रमानात बदा डिस्टंस गवर्ड बाई बाई बोडी इस डारेकली पोश्चनल तु टाइम नॉनिफॉर्म के वान वेरियबल मदे नेक्स्ट आहे ते एवरेज मनुना है एवरेज स्पीड मन्जे का है टोटल डिस्टंस डिवाड़ड बाई टोटल टाइम त्या बोडी न एक उन अंतर किती कवर केला और तयाचा सटी लागना रा किती बाई टोटल टाइम टोटल डिस्टंस डिवाड़ड़ड टोटल टाइम मुन्जे अपनाला एवरेज स्पीड समन्ता आ है आता आपनाला एवरेज स्पीड जिआ आहे ते चे बह Naru. Oreavene later फोड़े आपन इसकास कारा रहे वग अपन आपन आपने आपत के आ प würde डिसक्स कर् पहला केस मदे अपन डिफरेंट स्पीड आनी डिफरेंट डिस्टंसेश विचरा दिएनर आ है पहली केस आ है डिफरेंट स्पीड डिफरेंट स्पीड डिस्टंसेश डिफरेंट स्पीड डिस्टंसेश डिस्टंसेश डिफरेंट स्पीड डिस्टंसेश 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 डिस तर, average speed मंजे काया, total distance divided by total time. पहला distance S1 आए, दुसरा S2 आए, मंजे total distance काया, S1 प्लस S2, आता total time काड़ाईचा आए. Speed आए, distance आए, time काड़ाईचा अपना ला, पहला time काड़ाईचा लगा, distance upon speed. distance upon, यहला speed लग नोटेशन आएचे, आशा पद्दत ने घिवया. दुसरा time काड़ाईचा लगाईचा अपना ला, distance upon speed. अनि यहता, V average equal to का अनरा है, total distance S1 प्लस S2, अपन टोटल time T1 प्लस T2 का अनर्वगा, S1 प्लस S2 अपन का अनरा है, S1 अपन V1 प्लस S2 अपन V2 असल हीता अनरा है, S1 upon V1 plus S2 upon V2 असल ही तैना रहा है समझा S1 equal to S2 असेलतर S1, S2 अंतर सारखा असेलतर average speed का लिए तैल बगा तैला पन S असमनर S plus S मझे 2 S असेना रहा है divided by S upon V1 plus S upon V2 का लिए तैल बगा 2 S upon S अपनाला कामन करताईल V2 plus V1 upon V1 V2 असल ही तैल S cancel होईल divide करेचे उलड करताईल अपनाला 2 V1 V2 upon V1 plus V2 असे average speed चेक्वेशन जर बडी चा स्पीड वेगला असल अनि वेगला अंतर कहर करताईल तैल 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 डिफरेंट स्पीड वेगला अंतर वेगला अंतर वेगला स्पीड बरोबर असल तैल तैचा सथी आप फॉर्मिलाल ही तैल तिघान साथी आसल तैका यह लेता हैल बगा स्पीड वेट डिफरेंट टाइम असा घेना रहा है डिफरेंट स्पीड अनि डिफरेंट टाइम घेना रहा है कशा पद्दतीन सांग तैल बगा अपना अला स्पीड आनि टाइम वेगड़े आ है वी वन टाइम टी वन आ है वी टो टाइम टी टू आ है असा पंजर कंसिनर के ला अथा आपलकड़ टाइम आ है है अव्रेज स्पीड मनझे टोटल डिस्टन्स डिबाएड था टोटल टाइम टोर आ है अपलकड़ डिस्टन्स काड़ेला पाई जे पहले डिस्टन्स का अनर्भगा वी वं टी न, दुसर का Vn Tn असल ही, तैल, टोटल डिस्टन्स, मैं एवरेज स्पीड काड़ाईच असल, तो काल हिनार अपन? Yes, अपन, टोटल टाइम आया है, तो काया नार? T1 प्लस T2 प्लस Tn असल हमनिया अपन, मंजे काया नार? V1 T1 प्लस V2 T2 प्लस Vn Tn divided by T1 प्लस T2 प्लस Tn असल ही तैल, समजा हे टाइम इंटर्वल्स अर सार्खे अस्तिल तर, मंजे T1 उक्वल टू T2 उक्वल टू T3 उक्वल टू T असल, साल है टाइम इंटर्वल सार्खे, तर एवरेज स्पीड इक्वल टू कायल हिनार अरबगा, V1 प्लस V2 प्लस डाश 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 वी अन इंटर्वल्स T, अनि खाली सगलेंची बेरेज अनर आहते, यन T, T कैंसल करतेल अपनाला, मंजे V1 प्लस V2 प्लस प्लस VN डिवाइड़ बाई यन, दोन चासेल तर दोन डिवाइड करायाचा, V1 प्लस V2 अपन 2, तीन आसेल तर, V1 प्लस V2 प्लस V3 अपन 3 असा करना राहे, असा अबरेज स्पीड अपनाला याडिकानी, तेचे वेगवले फॉर्मिले, डिफरेंट स्पीड वित डिफरेंट डिस्टन्स, डिफरेंट स्पीड वित डिफरेंट टाइम, वेगडे फॉर्मिले अपनाला याडिकानी, मिलवता अले ले आहे, नेक्स्ट अपनाला बगा टर्म संगाइचे आहेती वेलासिटी, नेक्स्ट अपनाला याडिकानी, वेलासिटी संगाइचे आहें, त्यामदे यूनिफॉर्म वेलासिटी, नान यूनिफॉर्म वेलासिटी, अनि एवरेज वेलासिटी, नान यूनिफॉर्म लापन वेरियवल वेलासिटी असा सुद्धा मननर आहें, स्पीड अनि वेलासिटी यून टर्म्जे आहें, स्पीड ही स्केलर आहें, तो वेलासिटी ही वेक्टर आहें, speed ही scalar आहे ता velocity vector आहे velocity मन्जे काये it is the ratio of displacement covered by the body to the total time required to cover the displacement मन्जे भीबार equal to लेच असल तर अपनला यस बार अपन ती असल ही ताये न रहे it is the ratio of displacement covered by the body to the total time required to cover the displacement या चा रेशो मन्जे वेलासिटी युनिट आहे ते speed चा आनि velocity चा सारख चा है meter per second speed scalar quantity आहे तो ही vector quantity आहे scalar आहे scalar आहे जिरो क्यों आप positive rest आहे बोडी रेस्ट आहे तो speed जिरो body motion मादे आहे तो पॉजिटिव का आहे तो अपनला मिननर आहे मात्र वेलासिटी जिया हे ती जिरो आसेल positive आसेल क्यों आहे निगेटिव आसेल पुना sign convention मादे right side ला direction आसेल तो पॉजिटिव अपवर्ड आसेल तर positive left side लासेल तो निगेटिव डावर्ड आसेल तर निगेटिव आनर आहे अशी ही वेलासिटी युनिफर्म वेलासिटी मन्जे का है when body is in motion covers equal displacement in equal interval of time time equal displacement and time interval in time interval in time interval in time interval distance and displacement मन्दे काया है direction सा फरक आसे ही uniform velocity non-uniform किवा वेरियवल मंझे का है unequal displacement in equal interval of time unequal displacement in equal interval of time अनियता ही वेलासिटी आहेती speed जास्ती जा बोडी जार एका डारेक्शन मदे आसेल, तर स्पीड अनी वेलासिटी ची मैगनीटूड अपनाला काय मिलना रहे, सारखी मिलना रहे, स्पीड अनी वेलासिटी ची मैगनीटूड जी आहे ती अपनाला या केस मदे सारखी मिलना रहे, वेरियेबल वेलासिटी, समझा, अब कि में शर्कुलर मोशन मदे आसे तर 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 स्याइख वतार तरश बैयाख नारे हे तर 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 प्रकुलर स्थार का सेल मात्रर टारेंक्जन से बदलनाँ अराहे तया हमुल ते या तिक्न आड़ जर्सितप्रस्ट in equal interval of time तोटल आपन यादिकानी non-uniform velocity आसमननार है आणि नेक्स्ट आहति बगा average velocity तोटल डिस्प्लास्मेंट डिवाइड़ बाय टोटल टाइम तोटल डिस्प्लास्मेंट डिवाइड़ बाय टोटल टाइम अपनला सांगते नरा है अपनला वीबार इकुवल तोटल डिस्प्लास्मेंट डिवाइड़ बाय टोटल टाइम अशमननार आणि यामदे ही वेलासिटी जे आहति में भी जीरो जीरो आसुशक्ते कश्य आसुशक्ते बगा पार्टिकल गोल फिरा रस्ताना ए पसुन निगाला आणि पुना एक डाला अशा सम्झा अपने एक चार पोइंट गितले ए पसुन निगाला एक डाला तो तोटल डिस्प्लास्मेंट किती जीरो आणि टाइम लागनार जो का अशल तो टाइम मंजे अपनाला वेलासिटी या केस मदे जीरो मिलनार आहे टोटल डिस्प्लाइज वेलासिटी जे अपनाला जीरो मिलनारा आहे अशा है वेलासिटी, uniform वेलासिटी, non uniform वेलासिटी मंजे variable वेलासिटी इतव पार्टिकल फिरत ौष्टाना वेलासिटी जे आहे ती एलाउंग टेंजन दाख्याटे ब σαςचा अँझा इता सम्जा, एचे मैगनिटुड जरी कॉंस्टन असेल, डारिक्षन काय होना रहे, बदलना रहे, त्या मुल यला यादिकानी वेरियबल वेलासिटी असा मनना रहे, और अणी एवरेज वेलासिटी, टोटल डिस्प्लस्में डिवाईर बाई टोटल टाइम असा, अपन संग इंस्टन टेनियस स्पीड अनि इंस्टन टेनियस वेलासिटी असा, दोन टर्म अपनला सांगाई चाहे त्वगा, इंस्टन्टेनियस स्पीड अपनाला एवरेज स्पीड महिती आहे एवरेज स्पीड मन्ज़ काया मन्तु अपन अपनाला तो इंस्टन्टेनियस स्पीड गेता है नरा है मन्ज़ भी इक्वल टो काया लिनार बगा लिमिट डेल्टा टेंस टु जिरो डेल्टा एक्स बाइ डेल्टा टी यला अपन दी एक्स बाइ डी टी असल लिनार टाइम रेट टाप चेंज अप डिस्टन्स टाइम रेट टाप चेंज अप डिस्टन्स यला अपन नाव देनारा है या ठीकानी इंस्टन्टेनियस स्पीड वेग बेगला वहिकल मदे जे स्पीडोमीटर आहे इट इंडिकेट्स इंस्टन्टेनियस स्पीड त्या इंस्टन्टला स्पीड किती आहे ते स्पीडोमीटर वरती लक्षाते नारा है तो स्पिड कमी झास्तो होतो शुरुवा दी ला वाड़ जातो थंबाई चा सेल तर कमी होते तो य युह नगित विभला तो युनिफॉर्म सुद्ध आसना राहे एक समान गती न सुद्ध आसना रहे तो जो स्पीड आहे तो त्य इंस्टन्ट चा स्पीड आसना रहे 10 अर वेल्डवरिज वार्ज वालसिटी Allah अपन्जरगेतली तर टॉटल डिस्पऽेंट डिवारुए बड़ टोऑल टाइम हाट टाइम इंटर्वल जरलेया कमी असना रहे delta t tends to zero, v bar equal to limit, delta t tends to zero, delta x bar by delta t असल हीताय न रहा है, मज़े dx bar by dt, अन्य यला define करताय न रहा है, it is the time rate of change of displacement, it is the time rate of change of displacement, त्या इंस्टन्टला जी वेलासिटी आहे, त्याला आपन नाव देनाराई instantaneous वेलासिटी अन्य अन्य अता फुर्चा पाड मदे अपनला याडिकनी, जिके acceleration आहे, त्या acceleration बंदल चो discussion कराईचा आहे, तिसरी टर्म आहे थी, acceleration, एंस्टन्ट बंदल अपनदल Uniform Acceleration, Non-Uniform Acceleration, Average Acceleration, Instantaneous Acceleration, आशा वेगुलेट टर्म आपन सांग ना राहे बगा Acceleration मन्जे काया है? It is the change in, it is the ratio of change in velocity to change in time Acceleration मन्जे काया ना राहे? Change in velocity delta V by delta T आशा मन्जे आपन यह से यूनिट आहे ते meter per second square आशा ना राहे तैसे बरुबर ही vector quantity आहे ही जे आहे ते vector quantity आहे आता यह से मन्जे आपना ला Uniform Acceleration Non-Uniform Acceleration आनि अजयद एफ है? आनि इंस्टन्टेंटेनियस't बगा, uniform acceleration मंजे का है when body is in motion changes its velocity uniformly in equal interval of time मंजे प्रत्यक सेकंद आला velocity मदला बदल जर सारखा असेल तो तेला आपन नाव देना रहे uniform acceleration तेला आपन नाव देना रहे uniform acceleration मंजे पहले समझा पहले सेकंद आला वन टू मिटर पर सेकंद दूसरे सेकंद आला टू मिटर पर सेकंद वेलासिटी तिसरे सेकंद आला शिक्स मिटर पर सेकंद वेलासिटी तर याठिकांच जे एसलेरेशन आहे तर आपन यूनिफॉर्म एसलेरेशन कि वाँ कॉंस्टन्ट एसलेरेशन असमनर आहे जर बॉड़ी के वेलासिटी चेंज होता स्ताना अनिक्वल वेलासिटी इनिक्वल इंटरोल अफ टाइम जे काए पहला से कंदला दौन दूसरा से कंदला पाज तीसरा से कंदला या डिकनी सम्जा दहाँ असले यला अपन आपन नाव देना रहे non-uniform acceleration मुझे वेलासिटी मदला बदल जर अनेक्वाल असेल इक्वाल इंटर्वल अव टाइम मदे तो त्याला पन नौ देना रहे non-uniform acceleration average acceleration change in velocity upon change in time total change in velocity डिवालासिटी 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 टोटल टाइम मुझे average acceleration नरा है अनि याता instantaneous acceleration मंजे time intervals are tends to zero कमी असेल तो एक्वाल हिनार limit delta t tends to zero delta v by delta t असेल हिनार मंजे अपनाला dv by dt that is the rate of change of velocity is the instantaneous acceleration अचाया वेग वेगला term path length displacement speed मदे speed uniform non-uniform अजे variable अनि त्यास बरोबर average त्याचे वेगले equations अपन डिराव के ले ले आहे velocity uniform non-uniform average acceleration त्याचे मदे वेगले प्रकार uniform non-uniform average acceleration अनि प्रतिक ठीकने अपने instantaneous speed instantaneous velocity instantaneous acceleration या वेगले टर्म अपन संगीत ले ले आहे याचा वापर कुरून अपनला फुड़ काई article डिसकस करायचे आहे द्वगा बाचा त्याचे लेगरkey याचे लेगर Scottish connection